नमस्कार मेरे प्यारे भारतवासियों, आज से मैं आपके साथ एक ऐसी सीरीज की शुरुआत करने जा रहा हूं जो आगे आने वाले 100 वीडियो में हम भारत के 100 अद्भुत छिपे हुए सीक्रेट्स के बारे में जानेंगे। ये सीक्रेट्स कुछ भी हो सकते हैं, जैसे मंदिर, कोई सीक्रेट जगह, कुछ अद्भुत कहानियां, कुछ भी। तो मित्रों आए शुरू करते हैं 100 videos 100 wonders of India. तो दोस्तों आज पहली वीडियो में हम बात करेंगे भारत के सबसे प्राचीन जगह में से एक राम सेतु के बारे में। तो आइए शुरू करते हैं। राम सेतु भारत के तमिलनाडु में पंबन द्वीप या रामेश्वरम द्वीप और श्रीलंका में मन्नार द्वीप के बीच प्राकृतिक खनिज मिनरल शोलों की एक श्रृंखला है। पुल का हिंदू पौराणिक कथाओं के अनुसार बहुत महत्व है और रामायण में इसका उल्लेख है। राम सेतु वैज्ञानिकों को भी हैरान कर देता है और इसकी आयु पता करने के लिए अध्ययन किए जा रहे हैं। पुल की कुल लंबाई करीब 50 किलोमीटर है। राम सेतु मन्नार की खाड़ी को पाक स्ट्रेट से अलग भी करता है। रेत के कुछ तट सूखे हैं। इस संरचना के चारों ओर का समुद्र बहुत उथला है, जिसकी गहराई तीन फीट से लेकर तीस फीट तक है। कई वैज्ञानिक रिपोर्टों के अनुसार राम सेतु 1480 तक पूरी तरह से समुद्र तल से ऊपर था, लेकिन यहाँ एक चक्रवात आने से यह क्षतिग्रस्त हो गया था। पंद्रहवीं शताब्दी तक जब ये गहरा नहीं हुआ था, इसे पैदल ही पार किया जा सकता था। ऐसे अध्ययन हैं जिनसे पता चलता है कि राम सेतु चूना पत्थर लाइमस्टोन के शोलों से बना है और कोरल रीफ की एक लंबी श्रृंखला है। इस बात के भी प्रमाण हैं कि यह रामेश्वरम में तैरते पत्थरों से बना है और ऐसे सिद्धांत हैं जो मानते हैं कि ज्वालामुखी के पत्थर पानी पर तैरते हैं। चूंकि कोरल रीफ के पास समुद्र का पानी बहुत उथला है, इसलिए जहाज़ों का आवागमन असंभव है, जिसके कारण जहाज़ों को श्रीलंका तक पहुंचने के लिए गोल चक्कर वाले रास्ते अपनाने पड़ते हैं। समुद्र विज्ञान के शोध से पता चलता है कि राम सेतु सात हजार साल पुराना है। यह शोध मन्नार द्वीप और धनुषकोडी के पास समुद्र तटों की कार्बन डेटिंग से मेल खाता है। तो दोस्तों ये था राम सेतु का इतिहास और कुछ दिलचस्प जानकारी। मिलते हैं अगली वीडियो में, धन्यवाद।